ये बात करीब 1960 की है, उस वक्त आक्ट्रस तनूजा की उमर शायद 20 साल भी नहीं थी, जब तनूजा जी ने एक फिल्मी मैगजीन के लिए फोटो शूट किया था जो उस जमाने के हिसाब से आज से करीब 60 साल पहले बहुत ही बोल्ड चीज थी. तनूजा जी की ये तस्वीर पवई लेक पर ली गई थी, जो बॉम्बे में IIT के बगल में है, ये लेक आज भी मौचूद है, और आज यहां अफकोर्स कई सारी बिल्डिंग्स हैं असपास, लेकिन उस जमाने में यहां लोग फिशिंग के लिए आया करते थे, मचली जाया करते थे, मैं एक्ट्रिस तनूजा की बॉल्ड लुक्स के बारे में कुछ और भी कहना चाता हूँ, मेरे नम है राहूल, इसस सेमिल्टी एमेम, विथ राहूल तनूजा जी को अगर आप खबरों में या सोशल मीडिया पर फॉलो करते हैं तो आपको यह मालूमी होगा कि वो बहुत ही फायर ब्रैंड किसम की परस्नालिटी हैं, काफी बेबाक राय रखती हैं अपनी चीजों के बारे में, तनूजा हमेशा से अपने वक्त से आगे थी 1965 में एक फिल्म रिलीज हुई थी जिसमें अशोक कुमार थे, धर्मेंद्र थे और थी तनूजा, वो फिल्म थी चांद और सूरज कोई भी प्लेबैक सॉंग पर अपना मूँ चलाए, यानि माइम करे, यह आसान नहीं होता और अगर आप पानी में हैं और उसके बाद भी आपको अक्टिंग करनी है, मूँ चलाना है, माइम करना है, यह आसान नहीं है सो यह गाना पिक्चराइज करना कितना टफ था फॉर अक्ट्रस तनूजा और भवरा आ भी जाता है और स्कली को स्विमिंग पूल में नहाते हुए देख भी लेता है और शर्मा भी जाता है सल्यूट है टू अक्ट्रस तनूजा और वो बाकी अक्ट्रस को भी जिन्होंने बड़े परते पर बिकिनी पहनी उन पर मैंने एक वीडियो भी बनाया है, इसको ज़रूर देखिएगा यू टेक केर, टाला